हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
आज के दिन जन्मे जातकों को हमारी ओर से उनके जन्मदिन के लिए बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। Jyotish Ratan Kendra चैनल में हमारे सभी श्रोतागणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आपके साथ बात करने वाला हूं दैनिक राशिफल के विषय में, जो कि 29 मई 2021 का है। तो आइए सबसे पहले चर्चा के आरंभ करें आपके दैनिक राशिफल के विषय में। उससे पहले आपको 29 मई 2021 के पंचांग के विषय में भी जानकारी देते हैं। तो आइए जानते हैं 29 मई 2021 का पंचांग। देखिए, हिंदी का महीना ज्येष्ठ है, पक्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है और तिथि जो है आज तृतीया और चतुर्थी यानी तीज और चौथ दोनों रहेंगी। तृतीया जो है वो प्रातः छह बजकर चौंतीस मिनट तक रहने वाली है, उसके पश्चात चतुर्थी भी आरंभ हो जाएगी। कहने का अभिप्राय यह है कि आज तीज और चौथ दोनों रहेंगी, क्योंकि चतुर्थी का क्षय हो रहा है, मतलब चतुर्थी जो है तिथि जो है घट रही है। तो आज दोनों तिथियां रहेंगी। तीर्थ मतलब जैसा मैंने कहा कि तृतीया छह बजकर चौंतीस मिनट तक प्रातः, उसके पश्चात चतुर्थी आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज पूर्वाषाढ़ा, योग शुभ, करण विष्टि और राशि धनु, और चंद्रमा धनु राशि में संचार कर रहे हैं, लेकिन रात्रि ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट पर मकर राशि में चंद्रमा का होगा प्रवेश। साथियों, आज के राहु काल का समय है प्रातः नौ बजकर तीन मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर चौवालीस मिनट तक, और इस समय अवधि में कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित माना गया है। आज के अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर बारह बजे से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक, और जो भी जातक आज कोई शुभ कार्य अपना करना चाहते हैं तो वे इस अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं। साथियों, आज गणेश चतुर्थी व्रत भी है। जैसा मैंने कहा कि आज तीज और चौथ दोनों ही, यानी कि तृतीया और चतुर्थी दोनों ही तिथियां आज पड़ रही हैं, तो आज श्री गणेश चतुर्थी व्रत भी आप कर सकते हैं। आज गणेश चतुर्थी व्रत है। तो ये था साथियों 29 मई 2021 का पंचांग। अब आपको हम 29 मई 2021 का दैनिक राशिफल की चर्चा करने जा रहे हैं और आरंभ करते हैं मेष राशि यानी एरीज साइन से। साथियों, इससे पहले कि नकारात्मक विचार मानसिक बीमारी का रूप ले लें, आप उनको खत्म कर दें। ऐसा आप किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता के जरिए भी कर सकते हैं, जिससे आपको मानसिक संतोष भी मिलने वाला है। आपके पिता की कोई सलाह आज कार्य क्षेत्र में आपको धन का लाभ भी करा सकती है और आप ये महसूस करेंगे कि आपके दोस्त सहयोगी स्वभाव के हैं, लेकिन बोलने में आपको बरतनी है सावधानी।
अटके कार्यों के बावजूद रोमांस और बाहर घूमना फिरना आपके दिलो दिमाग पर छाया रहने वाला है। आज ऐसी कई सारी चीजें रहेंगी जिनकी तरफ तुरंत गौर करने की आवश्यकता होगी। आज का दिन वैसे तो उन्माद में घिर जाने का है, क्योंकि आप अपने जीवन साथी के साथ प्रेम के चरम का अनुभव करने वाले हैं। आपके घर का कोई सदस्य आज आपसे प्यार से जुड़ी कोई समस्या शेयर कर सकता है। आपको उन्हें उचित सलाह भी देनी चाहिए। आज उपाय क्या करें? आज उपाय करें, इस मंत्र का जाप करें जो हम आपको बताने जा रहे हैं। एक माला कम से कम, वरना तीन माला या पांच माला तक भी आप कर सकते हैं। मंत्र इस प्रकार है: ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः। इस मंत्र का आपने जाप करना है, एक माला, तीन माला या फिर पांच माला। उससे क्या होगा? आपका जीवन बेहतर होगा। वृषभ राशि यानी कि टॉरस साइन, आपका हंसमुख स्वभाव दूसरों को भी खुश रखेगा और घर की छोटी-छोटी चीजों पर आज आपका बहुत अधिक धन व्यय हो सकता है, जिसकी वजह से आप मानसिक तनाव में आ सकते हैं। दोस्त शाम के लिए कोई बढ़िया योजना बनाकर आपका दिन आज खुशनुमा कर देंगे और दोस्ती में प्रगाढ़ता के चलते हुए, मजबूती के चलते हुए रोमांस का फूल भी खिल सकता है। छात्र छात्राओं को आज अपने काम को कल पर नहीं टालना चाहिए। आपको जब भी खाली समय मिलता है अपने कार्यों को पूरा अवश्य कर लें। ऐसा करना आपके लिए काफी हितकारी भी रहेगा और आपके लिए लाभकारी भी रहेगा। साथियों, ऐसा लगता है कि आज आप अपने जीवन साथी के साथ बहुत खर्चा करने वाले हैं या कर सकते हैं। बावजूद इसके आप इस वक्त का पूरा लुत्फ उठा पाएंगे। अपने साथी के लिए कोई बेहतरीन पकवान बनाना आपके फीके पड़े रिश्तों में एक बार दोबारा से गर्मजोशी भर सकता है। आज का उपाय है, धन की स्थिति अगर आप चाहते हैं अपनी मजबूत करना, बेहतर करना, तो दूध में हल्दी डालकर पीना है आपको। मिथुन राशि यानी कि जेमिनी साइन, आपकी शाम कई जज्बातों से घिरी हुई रहने वाली है आज, और इसीलिए थोड़ा सा तनाव भी आपको हो सकता है, लेकिन ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी खुशी आपकी निराशाओं के मुकाबले आपको ज्यादा आनंद देगी। अगर आप आय में वृद्धि के स्रोत खोज रहे हैं तो सुरक्षित आर्थिक परियोजनाओं में आप निवेश कीजिए। दूसरों को प्रभावित करने की आपकी क्षमता आपको कई सकारात्मक चीजें दिलाएगी। सारी दुनिया की मदहोशी उन खुशनसीबों के बीच सिमट जाती है जो प्यार में हों। जी हाँ, आप वही खुशनसीब तो हैं। आज ऐसे बर्ताव करें आप जैसे कि कोई आप सुपरस्टार हैं, लेकिन सिर्फ उन चीज़ों की ही प्रशंसा कीजिए जो उसके काबिल हैं। आपके जीवन साथी का आंतरिक सौंदर्य बाहर भी पूरी तरह महसूस होने वाला है आपको।
जरूरत से ज़्यादा सोना, सोना मतलब नींद लेना आपकी ऊर्जा को कम करेगा या ऊर्जा को ख़त्म कर सकता है। इसलिए पूरे दिन खुद को एक्टिव रखें, सक्रिय रखें। आज उपाय क्या करें आप? देखिए, निष्काम सेवा, बिना किसी स्वार्थ के सेवा करना आत्मिक उन्नति करने का एक बहुत ही श्रेष्ठ मार्ग है। गरीब कन्याओं में सुगंधित सफेद मिठाई बांटिए, आज आपको एक अलग तरीके का एहसास होगा अगर आप ऐसा करेंगे। कर्क राशि यानी कि कैंसर साइन। शाम का वक्त अपने जीवन साथी के साथ किसी फिल्म, थिएटर या फिर रेस्टोरेंट में बिताना आपको सुकून दे सकता है और आपका मन तरोताजा भी रखेगा। लेकिन ये तो था ग्रहों के अनुसार जो हमने आपको बताया, लेकिन यहाँ पर हम व्यक्तिगत सलाह आपको यही देना चाहेंगे कि जैसा कि आजकल कोविड नाइन्टीन को लेकर के लॉकडाउन जैसी परिस्थितियाँ बनी हुई हैं, तो जो भी कुछ अगर आप इस तरीके का कुछ अपना मनोरंजन करना चाहते हैं या आनंद लेना चाहते हैं तो अपने घर में ही रह करके आप कर सकते हैं। बहुत सारे इस तरीके के चीज़ें होती हैं जिनके द्वारा हम अपना आराम से मनोरंजन भी कर सकते हैं। धन की आवश्यकता कभी भी पड़ सकती है, इसीलिए आज जितना हो अपने पैसे की बचत करने का विचार अवश्य बनाएं। दोस्तों के साथ शाम को कहीं पार्क वगैरह में घूमने जा सकते हैं, इससे आपको फायदा मिलेगा। अचानक मिला कोई सुखद संदेश नींद में आपको मीठे सपने भी देगा। आप खुद को समय देना तो जानते हैं और आज तो आपको काफ़ी खाली समय मिलने की भी संभावना है। खाली समय में आज आप कोई खेल खेल सकते हैं या जिम भी जा सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों को आसानी से हल कर सकते हैं और उनका सामना भी कर सकते हैं। स्वयंसेवी कार्य या किसी की मदद करना आपकी मानसिक शांति के लिए बहुत अच्छे टॉनिक का काम कर सकता है। आज उपाय क्या है आपके लिए? अपने इष्ट देव को आप चढ़ाएं पीले रंग के पुष्प, इससे आपकी आर्थिक उन्नति होगी। सिंह राशि यानी कि लियो साइन। दिन की शुरुआत आप योग या ध्यान से कर सकते हैं, मेडिटेशन आदि करके। ऐसा करना आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा और सारे दिन आप में ऊर्जा बनी रहेगी, आप एक्टिव रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे। आपके पिता की कोई सलाह आज कार्य क्षेत्र में आपको काफी धन का लाभ भी करा सकती है। अपने परिवार को पर्याप्त समय दीजिए, उन्हें महसूस होने दीजिए कि आप उनका अधिक ख्याल रखते हैं और आप उनको लेकर के काफी गंभीर हैं। उनके साथ अच्छा वक्त बिताइए और शिकायत करने का मौका उनको अगर ना दें तो ये बहुत अच्छी बात रहेगी। अपने प्रिय की बातों के प्रति आप जरूरत से ज़्यादा संवेदनशील रहेंगे। आपको अपने जज्बातों पर काबू रखने की जरूरत है और ऐसा कुछ करने से आपको बचना है जो मामले को और भी ज़्यादा बिगाड़ दे। अपने व्यक्तित्व और रंग रूप को बेहतर बनाने का कोशिश संतोषजनक साबित होगी। जीवन साथी के रिश्तेदारों का दखल वैवाहिक जीवन का संतुलन बिगाड़ सकता है। आपको सचेत रहना है। अपने जीवन साथी के साथ एक कैंडल लाइट डिनर संभवतः अगर है, वैसे तो इस बात की संभावना नहीं है लॉकडाउन आदि के चलते हुए, तो आप घर में भी इस प्रकार का आयोजन कर सकते हैं। आपकी हफ्ते भर की थकान को ये दूर कर सकता है। केले के पेड़ की पूजा करने से प्रेम संबंध आपके मजबूत बनेंगे। कन्या राशि यानी कि विर्गो साइन। साथियों, आज आप धैर्य बना करके रखिए क्योंकि आपकी समझदारी और प्रयास आपको सफलता अवश्य दिलाएंगे। संदिग्ध, संदिग्ध आर्थिक लेन देन में फंसने से आप बचें और सावधान भी रहें। अगर बातचीत और चर्चा आपके मुताबिक ना हो तो आप नाराजगी में कड़वी बातें कह सकते हैं, जिन्हें लेकर बाद में आप पछता भी सकते हैं, पछताना पड़ सकता है आपको। इसीलिए भली भांति सोच विचार करके ही बोलें। आपके दिल की धड़कनें आपके प्रिय के साथ कुछ ऐसे चलने वाली हैं कि आज जीवन में प्यार का संगीत बज उठेगा। कोई रोचक मैगजीन या फिर उपन्यास पढ़ के आज के दिन को आप अच्छी तरह से व्यतीत कर पाएंगे। अपने जीवन साथी के साथ आप आज एक शानदार शाम भी गुजार सकते हैं। अनुशासन सफलता की देखिए अहम सीढ़ी होती है। घर के सामान को व्यवस्थित ढंग से लगाने से जीवन में अनुशासन की शुरुआत आप कर सकते हैं। आज उपाय क्या करना है? उपाय करना है गरम मसाले, सूखे मेवे, शहद, गुड़ का प्रयोग खाने में करें। ऐसा करेंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी, मजबूत होगी। तुला राशि यानी कि लिब्रा साइन। खुशनुमा दिन के लिए मानसिक तनाव और झंझटों से आप पूरी तरह से बचिए। अपने निवेश और भविष्य की योजनाओं को गुप्त रखिए। दिन के उत्तरार्ध में अचानक आई कोई अच्छी खबर पूरे परिवार के लिए खुशी का कारण बन सकती है। रोमांचक दिन है क्योंकि आपके प्रिय का आज फोन भी आ सकता है, जिससे आपका दिल खुश हो सकता है। अगर आप लंबे समय से अपने जीवन में किसी रोचक चीज के होने का इंतजार कर रहे हैं तो निश्चय ही आपको उसके संकेत आज दिखाई देने लगेंगे। वैवाहिक जीवन के लिए बहुत ही विशेष दिन है। अपने जीवन साथी को बताएं कि आप उनसे कितना अधिक प्यार करते हैं। और इस सप्ताहांत परिवार यानी कि सप्ताह के अंत में परिवार के साथ आप शॉपिंग पर भी जा सकते हैं या जाने की संभावना बनी हुई है, ऐसा हो सकता है। लेकिन शॉपिंग आपकी जेब पर पड़ सकती है भारी, इस बात का रखना है आपको ध्यान के अधिक खर्च ना हो जाए आपके हाथों से। आज क्या उपाय है? उपाय यह है, पूजा स्थल में सफेद शंख की स्थापना करके उसकी नियमित पूजा करें। अगर ऐसा करते हैं तो आपकी आर्थिक उन्नति निश्चित रूप से होगी। वृश्चिक राशि यानी कि स्कॉर्पियो साइन, बहुत कुछ आपके कंधों पर टिका हुआ है और फैसले लेने के लिए स्पष्ट सोच जरूरी है। माता या पिता की सेहत पर आपको आज बहुत अधिक धन खर्च करना पड़ सकता है। इससे आपकी आर्थिक स्थिति थोड़ा सा बिगड़ सकती है, लेकिन साथ ही रिश्तों में भी तो आपके मजबूती आएगी। पारिवारिक परेशानियों को हल करने में आपका बच्चों जैसा मासूम बर्ताव बहुत ही अहम किरदार अदा करेगा। अपने साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से आप बचिए। आज आपको अपने कामों को समय पर निपटाने की कोशिश करनी चाहिए। ख्याल रखें कि घर पर आपका कोई इंतजार कर रहा है जिसको आपकी जरूरत है। वैवाहिक जीवन के कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, आज आपको इनका सामना करना पड़ सकता है। स्कूल में आज आप किसी सीनियर के साथ उलझ सकते हैं, ऐसा करना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। अपने गुस्से को आप रखें अपने नियंत्रण में। उपाय क्या करें आज? उपाय करें नीले कपड़े में ब्लू कलर का एक कपड़े का टुकड़ा लें, उसमें सात काली उड़द के दाने, सात काली मिर्च के दाने, एक कच्चा कोयला किसी भी सुनसान जगह दबाएं मिट्टी में, उससे आपको धन का लाभ। धनु राशि यानी कि सैजिटेरियस साइन, ऐसी गतिविधियों में शामिल होइए जो रोमांटिक हों, जिसमें आपको रोमांच मिले और आपको सुकून भी मिले। आज घर से बाहर बड़ों का आशीर्वाद लेकर के ही निकलिए, इससे आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। कोई पुराना दोस्त, आपका मित्र शाम के समय फोन कर आपकी कोई पुरानी यादें ताजा कर सकता है। आपके दिल की धड़कनें आपके प्रिय के साथ कुछ ऐसे चलेंगी कि आज जीवन में प्यार का संगीत बज उठेगा। यदि आपको व्यस्त दिनचर्या के बाद भी अपने लिए समय मिल पा रहा है तो आपको इस समय का सदुपयोग करना सीखना होगा। ऐसा करके अपने भविष्य को आप बहुत अच्छी तरह से सुधार सकते हैं। आज आपको ऐसा अनुभव होगा कि आपके जीवन साथी के द्वारा आपको नीचा दिखाया जा रहा है। जहां तक संभव हो इसे आप नज़रअंदाज करें। वाहन चलाते हैं तो आज थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। किसी व्यक्ति की लापरवाही आपको पड़ सकती है भारी। उपाय क्या करें? धर्म स्थान के लिए ध्वजा यानी कि झंडे का दान करें, उससे आपके स्वास्थ्य में होगा निरंतर सुधार। मकर राशि यानी कि कैप्रिकॉर्न साइन, अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश कीजिएगा आज, और वे काम कीजिए जिन्हें आप वाकई बहुत अधिक पसंद करते हैं। दीर्घावधि मुनाफे के नज़र, यानी कि जो लंबे समय के नज़रिए से कि आपको लंबे समय में जाकर के मुनाफा हो, ऐसा कुछ विचार करके अगर आपने उस नज़रिए से स्टॉक मार्केट या म्यूचुअल फंड में कोई निवेश आदि किया हुआ था, वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहने वाला है। दोस्तों के साथ कुछ करते हुए, यानी कि करते समय अपने हितों का अनदेखा बिल्कुल ना करें। जो आपके हित हैं पहले उनको आगे रखें, पहले उनका ध्यान करें, बाद में आप अपने दोस्तों के साथ कुछ आगे की बात करें, विचार करें। हो सकता है कि वे आपकी ज़रूरतों को ज़्यादा गंभीरता से ना ले रहे हों। आज आपको अपने प्रिय की याद सताएगी। एकांत में वक्त बिताना बहुत अच्छा है, लेकिन आपके दिमाग में कुछ ऐसा चल रहा है तो लोगों से दूर रहकर आप और ज़्यादा परेशान हो सकते हैं। इसीलिए आपको हमारी ये सलाह है कि लोगों से दूर रहने से बेहतर रहेगा किसी अनुभवी शख्स से अपनी परेशानी के बारे में आप करें बात। मुमकिन है कि आपका जीवन साथी आज आपके लिए पर्याप्त समय ना निकाल पाए। आज बच्चों के साथ समय बिताकर आप कुछ सुकून भरे पल जी सकते हैं। आप उपाय क्या करना है आज आपने? साधु या गुरु को पीले या भगवा वस्त्र पांव छूकर उन्हें भेंट करें। ऐसा करने से आपके पारिवारिक सुखों में होगी वृद्धि। कुंभ राशि यानी कि एक्वेरियस साइन, अपने आहार पर आप नियंत्रण रखें और चुस्त दुरुस्त रहने के लिए नियमित रूप से व्यायाम करें। आर्थिक दृष्टि से आज का दिन मिलाजुला रहने वाला है। आज आपको धन लाभ तो हो सकता है, लेकिन इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में खुशी, सुकून और समृद्धि लाने वाली है। आज आपको अपने प्रिय का एक अलग ही अंदाज देखने को मिल सकता है। शहर से बाहर यात्रा ज़्यादा आरामदेह नहीं रहने वाली, लेकिन आवश्यक जान पहचान बनाने के लिहाज से फायदेमंद दिन साबित होगा। अपने जीवन साथी के स्नेह से भीग कर आप खुद को राजसी महसूस करेंगे। आज आपका व्यक्तित्व लोगों को निराश कर सकता है, इसलिए आपको अपने व्यक्तित्व में काफी पॉजिटिविटी लानी होगी। सकारात्मक बदलाव करने की आपको रहेगी आज आवश्यकता। आज का उपाय है आपके लिए, आज उन लोगों के लिए कुछ ऐसा कीजिए जो आपके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। गरीब छात्रों की पढ़ाई में आप उनकी सहायता कर सकते हैं, जो कि आपके लिए एक बहुत ही सुंदर उपाय रहेगा। मीन राशि यानी कि पाइसिस साइन, आपको लंबे समय से महसूस हो रही थकान और तनाव से आराम मिलेगा। इन परेशानियों से स्थायी निजात पाने के लिए जीवन शैली में बदलाव लाने का सही समय है। आज आपको किसी अज्ञात स्रोत से पैसा प्राप्त हो सकता है, जिससे आपकी कई आर्थिक परेशानियां दूर हो जाएंगी। जिस पर आप यकीन करते हैं, मुमकिन है वह आपको पूरा सच ना बता रहा हो। आपकी दूसरों को राजी करने की जो क्षमता है, आने वाली मुश्किलों को हल करने में काफी कारगर साबित होगी। प्यार बाहर की तरह होता है साथियों, फूलों, रोशनी और तितलियों से भरा हुआ आज आपका रोमानी पहलू उभर कर आने वाला है। जरूरी कामों को समय ना देना और फिजूल के कामों पर वक्त अधिक जाया करना आज आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। लगता है कि आपका जीवन साथी आज बहुत खुश है। आपको सिर्फ वैवाहिक जीवन से जुड़ी उसकी योजनाओं में मदद करने की है जरूरत। आज के दिन बाहर का भोजन आपके पेट की हालात खराब कर सकता है, इसीलिए बाहर खाना खाने से बचिए, घर का खाना ही प्रेफर कीजिए। आज का उपाय रहेगा आपके लिए, इस मंत्र का 108 बार कम से कम जाप करें, यानी कि एक माला या फिर तीन माला या पांच माला। मंत्र इस प्रकार है: ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः। इस मंत्र का आपने एक माला, तीन माला या पांच माला जाप करना है। अगर आपने ऐसा किया तो निश्चित रूप से आपके पारिवारिक सुखों में वृद्धि होगी, पारिवारिक जीवन आपका बेहतर होगा। तो इसी के साथ साथियों, आज के दैनिक राशिफल की चर्चा समाप्त होती है। ये था दैनिक राशिफल मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक के जातकों का, जिसकी हमने चर्चा की। ग्रह गोचर की जो वर्तमान स्थिति है उसके आधार पर यह आधारित था। अब समय आ गया है साथियों कि हम अपनी वाणी को विराम दें और अपने सभी प्यारे श्रोतागणों से इजाजत लें। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।